Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सब इंस्पेक्टर दरोगा को कितनी सैलरी मिलती है। तो दोस्तों आप प्लीज़ वीडियो पूरी देख लेना, हम पूरी सैलरी आपको एक्सप्लेन करके बताएंगे। उसके पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। सबसे पहले दोस्तों बात की जाए कि जैसे कि आप चाहे मध्य प्रदेश यानी कि MP, UP, Bihar, Rajasthan, Haryana इन स्टेट से हो तो इस वीडियो को देख लेना, क्योंकि इन राज्यों की सब इंस्पेक्टर की सैलरी लगभग समान रहती है। इसीलिए आप किसी भी राज्य से हो तो इस वीडियो को देख लेना। लेकिन दिल्ली पुलिस सब इंस्पेक्टर की सैलरी अलग रहती है। अगर आप दिल्ली एसआई की सैलरी जानना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है। अब सबसे पहले बात की जाए दोस्तों, सब इंस्पेक्टर दरोगा का जो पे स्केल होता है वो नौ हज़ार तीन सौ से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ के बीच में होता है। दोस्तों कुछ बता देंगे एक्सप्लेन करके कि कितना रूम रेंट मिलता है, क्या क्या अलाउंस मिलते हैं, तो दोस्तों पूरी जानकारी मिलेगी, इसलिए वीडियो पूरी देख लेना। पे स्केल होता है नौ हज़ार तीन सौ से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ के बीच। ग्रेड पे मिलता है बयालीस सौ। Allowance D A and H R A. दोस्तों अलाउंस बहुत सारे होते हैं, हम वीडियो के आखिरी में पूरे अलाउंस बताएंगे कि कौन कौन से अलाउंस होते हैं। अलाउंस मिलते हैं तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये के। Gross monthly salary, gross monthly salary सत्ताईस हज़ार नौ सौ से एक लाख चवालीस सौ के बीच में, एक लाख चवालीस सौ। अब दोस्तों डिडक्शन भी होते हैं कुछ, यानी कि कुछ आपकी सैलरी काट भी ली जाती है, कट कर ली जाती है। अब ये क्यों कट कर ली जाती है, जैसे कि आपको इनकम टैक्स का टैक्स देना पड़ता है, उसमें थोड़ी बहुत काट ली जाती है। और जब आपको रिटायर होते हो तो उसके लिए कुछ राशि काट काट के आपको रिटायरमेंट के टाइम पे इकट्ठी दे दी जाती है, इसीलिए कुछ वहाँ से भी कट की जाती है। तो ये डिडक्शन होता है चार हज़ार से लेकर चौबीस हज़ार के बीच में। दोस्तों ये डिडक्शन जैसे जैसे आपकी सैलरी बढ़ती जाएगी डिडक्शन भी बढ़ता जाएगा। अगर आपकी शुरुआत में सैलरी कम है तो आपका डिडक्शन भी कम रहेगा। अब बात की जाए इन हैंड सैलरी की, दोस्तों जो इन हैंड सैलरी होती है वो चौबीस हज़ार से लेके अस्सी हज़ार चार सौ के बीच होती है। हम आपको ये भी बताएंगे कि बिल्कुल एडजस्ट सैलरी क्या मिलती है ज्वाइनिंग के टाइम पे। अब दोस्तों बात की जाए जैसे आप सब इंस्पेक्टर के पद पर चयनित हो जाते हो तो दोस्तों आपको मिलेगी क्या ट्रेनिंग, ट्रेनिंग करनी होगी। ट्रेनिंग के दौरान दोस्तों आपकी जो पे स्केल है उसमें सैलरी मिलती है, आपको कोई भी ग्रेड पे नहीं मिलता है, कोई भी अलाउंस नहीं मिलते है, ना ही आपका डिडक्शन कटता है, ना ही कुछ भी नहीं होता है। सिर्फ आपको पे स्केल में सैलरी मिल जाती है नौ हज़ार तीन सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ के बीच में। अब कितनी भी मिले इतने के बीच में मिलती है आपकी ट्रेनिंग के दौरान। और आफ्टर ट्रेनिंग भी हम आपको सैलरी बताएंगे। उसके पहले बता दें आपको अलाउंस में मिलते हैं X city, X city, Y city, Z city. X city वो सिटी हैं जो बड़े नगर हैं, जैसे महानगर हैं। वाई सिटी उनसे थोड़े छोटे शहर, और जेड सिटी में आ जाएंगे आपके कस्बे, तहसील स्तर के कस्बे वगैरह और गांव। तो जेड सिटी में आपके गांव स्तर तक आ जाते हैं। अब बात की जाए एक्स सिटी में अगर आपकी ज्वाइनिंग हो जाती है तो दोस्तों आपको सात हज़ार रूम रेंट मिलता है। ये अलाउंस में जुड़ा हुआ है, लेकिन हम आपको बता दें कि रूम रेंट कितना मिलता है। एक्स सिटी में ज्वाइनिंग होने पर लगभग सात हज़ार लगभग है दोस्तों, ये थोड़ा बहुत कम भी हो सकता है, छः भी हो सकता है और आठ भी हो सकता है, लगभग सात हज़ार। और अगर आपकी ज्वाइनिंग बाय सिटी में होती है तो आपको मिलता है जो किराया मिलता है वो मिलता है पाँच हज़ार। और वहीं अगर आपकी ज्वाइनिंग जेड सिटी में होती है तो आपको मिलता है लगभग तीन हज़ार किराया। तो दोस्तों हमने आपको किराया बता दिया है कि अलाउंस में ही जुड़ जाएगा, लेकिन कितना मिलता है ये हमने बता दिया। अब दोस्तों आपको यहाँ पे दिख रही होगी इन हैंड सैलरी चौबीस हज़ार से लेकर अस्सी हज़ार चार सौ के बीच। लेकिन हम बता दें जैसे आप ज्वाइनिंग हो जाते हो, अगर आपकी ज्वाइनिंग जेड सिटी में होती है तो आपकी सैलरी बत्तीस हज़ार दो सौ रुपये रहती है, बत्तीस हज़ार दो सौ। अगर आपकी ज्वाइनिंग बाय सिटी में होती है तो आपकी सैलरी रहती है चौंतीस हज़ार आठ सौ। और अगर आपकी सैलरी एक्स सिटी में होती है तो आपकी सैलरी रहती है छत्तीस हज़ार चार सौ। तो दोस्तों हमने एडजस्ट सैलरी बता दी है, इतनी सैलरी रहती है आपकी। शुरुआत में सिर्फ हज़ार दो हज़ार का स्टेट से फ़र्क पड़ जाता है, इतना तो आप मैनेज कर लेना। अगर किसी भी स्टेट के हो तो एक दो हज़ार का अंतर ही आएगा, इससे ज़्यादा अंतर नहीं होगा। लेकिन दोस्तों आपकी एंड तक सैलरी अस्सी हज़ार चार सौ तक पहुंच जाती है, जैसा कि इसमें लिखा है, जब रिटायरमेंट के टाइम तक। अब दोस्तों हम आपको अलाउंस बता दें कौन कौन से अलाउंस मिलते हैं। दोस्तों आपको मिलता है एच आर ए यानी कि हाउस रेंट किराए पर भत्ता, जो हमने बता दिया है कितना मिलता है। ड्रेस अलाउंस मिलते हैं, महंगाई भत्ता, H R A for frequent living personal, travelling allowance मिलते हैं दोस्तों, डेली अलाउंस मिलते हैं, ड्रेस अलाउंस मिलते हैं, स्पेशल ड्यूटी अलाउंस मिलते हैं, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस मिलते हैं, हॉस्टल सब्सिडी, टीपीटी अलाउंस दोस्तों आप पढ़ सकते हो, hair cutting allowance, shop toilet allowance. तो दोस्तों इस प्रकार के आपको बहुत सारे अलाउंस भी मिलते हैं। तो दोस्तों हमने आपको अलाउंस बता दिए कि कौन-कौन से अलाउंस मिलते हैं, इन हैंड सैलरी भी बता दी, ग्रेड भी बता दिया, पे स्केल बता दिया और डिडक्शन भी बता दिया कि कितनी आपकी सैलरी काट ली जाती है। तो दोस्तों लगभग सभी जानकारी कवर हो चुकी है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद दोस्तों।